फ्रेंड्स, होंडा की एक्टिवा में जब भी कभी आप ये वॉल्व कवर ओपन कर रहे हैं, जैसे कि टैपेट या टाइमिंग चेन को चेक करने के लिए, तो इसमें एक पार्ट आपको कंपलसरी चेंज करना है, वो है ये वॉल्व कवर गैस्केट। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वॉल्व कवर गैस्केट होती है। तो ये पार्ट अगर आप रिप्लेस नहीं करेंगे तो इसमें क्या होता है कि हैवी ऑयल लीक जो है स्टार्ट हो जाती है और ये यूज़र को पता नहीं चलती, क्योंकि ये जो इंजन है ये अंदर कवर्ड रहता है सीट काउल के। तो क्या होगा कि आगे चल के इंजन सीज हो जाएगा। ये एक हॉरिजॉन्टल इंजन है तो इसमें क्या होगा, ये कंपलसरी आपको चेंज करनी पड़ेगी। जो वर्टिकल इंजन्स होते हैं उसमें क्या होता है कि इस, इस टाइप की दिक्कत नहीं आती, उसमें आप कई बार ये वॉल्व कवर ओपन कर सकते हो और कई बार आप फिट कर सकते हैं, उसमें गैस्केट चेंज करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। अब आप ये देख लीजिए कि ये है इसकी वॉल्व कवर गैस्केट और ये जो हिस्सा है आप देख रहे हैं ये टाइमिंग चेन वाला हिस्सा है और देखिए ये एग्जॉस्ट वाला हिस्सा है। ये जो एग्जॉस्ट वाला हिस्सा है ये क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो जाता है, है ना। जो इनलेट वाला होगा या टाइमिंग चेन की तरफ का हिस्सा होगा वो काफ़ी सॉफ्ट होगा, ये वाला हिस्सा आपको काफ़ी हार्ड महसूस होगा। तो इससे पता चल जाता है कि जो गैस्केट है ये ख़राब हो गई है और जब भी कभी आप ओपन करेंगे तो इसको रिप्लेस करना है। एक और तरीका है जिससे आप ये जान सकते हैं कि ये जो हमारी पुरानी गैस्केट है क्या ये रीयूज़ कर सकते हैं या नहीं। तो जब भी आप वाल्व कवर फिट करेंगे तो आपको क्या करना है, इंजन को स्टार्ट करना है। अगर इंजन स्टार्ट करने के बाद इसमें से जो है लीकेज, एयर लीक की साउंड आने लग जाए, एयर लीक ये कौन सी होती है, जो ब्रीदर वाली एयर होती है वही लीक होने लगती है यहाँ से, तो उसकी अलग तरीके की साउंड होती है। तो जब भी कभी वो साउंड आएगी तो आप समझ जाना कि इससे ऑयल लीक जो है वो होने लग जाएगी। तो ऐसे में आपको ये कंपलसरी चेंज करनी है गैस्केट। एक बात का और ध्यान रखिएगा कि जो नई गैस्केट आप फिट कर रहे हैं वो बिना बॉन्ड के यूज़ करना है। पुरानी वाली गैस्केट को अगर आप बॉन्ड के साथ लगा देते हैं, जैसे बॉन्ड लगा देते हैं लोग, तब भी उसमें काम नहीं चलेगा, आपको नई गैस्केट ही चेंज करनी है। Okay friends, thanks for watching.